क्या Priyanka Gandhi ने अपने नामांकन में कानून का उल्लंघन किया है? क्या Priyanka Gandhi ने कुछ छिपाया है? ये सवाल इसीलिए क्योंकि Priyanka Gandhi के Wayanad से नामांकन दाखिल करने के बाद एक बड़ा धमाका BJP ने कर दिया है और इसके बाद Priyanka Gandhi के चुनाव लड़ने पर भी प्रश्न चिन्ह लग गया है और Congress की मुसीबतें बढ़ गई है। नमस्कार, capital TV की स्पेशल स्टोरी देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट।
क्या Priyanka Gandhi ने उड़ाया कानून का मजाक? क्यों BJP ने Priyanka Gandhi को जमकर घेरा?
Priyanka Gandhi के लिए Wayanad छोड़ने वाले राहुल गांधी और Congress को झटका लग सकता है, क्योंकि अब Priyanka Gandhi को लेकर BJP ने ऐसा दावा किया है जिसके बाद Congress के भी होश उड़ गए हैं। दरअसल BJP ने यह दावा किया है कि Wayanad सीट से चुनाव लड़ रही Congress महासचिव Priyanka Gandhi ने अपने चुनावी हलफनामे में कई जानकारियां छिपाई हैं। BJP ने आरोप लगाया है कि गांधी परिवार के सदस्य खुद को कानून से ऊपर समझते हैं और Priyanka Gandhi Vadra ने Wayanad Lok Sabha सीट के लिए अपने चुनावी हलफनामे में अपनी और अपने पति रॉबर्ट वाड्रा की संपत्ति से संबंधित आवश्यक जानकारी का खुलासा नहीं किया है। भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता GauravBhatia ने इसे हलफनामा कम और गांधी परिवार के भ्रष्टाचार की स्वीकारोक्ति अधिक करार देते हुए कहा कि प्रियंका ने चुनावी हलफनामे में उम्मीदवारों के लिए अपनी और अपने जीवन साथी की संपत्ति का पूरा खुलासा करने के सुप्रीम कोर्ट के निर्देश का उल्लंघन किया है।
क्या है पूरा मामला?
BJP प्रवक्ता GauravBhatia ने आगे कहा कि
ये परिवार ऐसा क्यों मानता है कि वो कानून से ऊपर है? सुप्रीम कोर्ट का निर्देश है कि आपराधिक इतिहास, खुद की और जीवन साथी समेत घर के लोगों की संपत्ति की घोषणा जरूरी होती है। ये मतदाता और लोगों का जानने का अधिकार है, लेकिन उनके हलफनामे में आवश्यक जानकारी का खुलासा नहीं किया गया है।
Priyanka Gandhi ने 23 अक्टूबर को अपना नामांकन दाखिल किया, जिसमें उन्होंने अपनी और अपने पति की संयुक्त चल और अचल संपत्ति सतहत्तर दशमलव पाँच पाँच करोड़ रुपए बताई थी। प्रियंका के हलफनामे पर भाजपा प्रवक्ता GauravBhatia ने कहा कि Priyanka Gandhi Vadra के हलफनामे में पति रॉबर्ट वाड्रा की संपत्ति की जानकारी गलत बताई गई है। रॉबर्ट वाड्रा की आय कम है, लेकिन इनकम टैक्स विभाग ज्यादा डिमांड कर रहा है। ऐसा कैसे हो सकता है? उन्होंने शिमला में एक घर खरीदा, लेकिन केवल उसके दसवें हिस्से की कीमत बताई, यानी दिखाने के दांत और अलग और खाने के दांत और अलग। GauravBhatia ने आरोप लगाया कि कहा कि अगर पूरी दुनिया में कोई सबसे भ्रष्ट राजनीतिक परिवार है तो वो गांधी परिवार है। जब अपनी संपत्ति सार्वजनिक करने की बात आती है तो ये लोग सोचते हैं कि वो संविधान की धज्जियां उड़ा देंगे, कानून को तोड़ मरोड़ देंगे और जनता को मूर्ख बना देंगे। अदालती आदेशों और सार्वजनिक डोमेन में मौजूद आयकर दस्तावेजों का हवाला देते हुए भाटिया ने गांधी परिवार द्वारा नेशनल हेराल्ड की संपत्ति हड़पने का आरोप लगाया और ट्रस्ट के माध्यम से एसोसिएटेड जर्नल्स में उनके शेयरों के स्वामित्व का कोई उल्लंघन उल्लेख न होने पर सवाल उठाया। उन्होंने कहा कि
गांधी परिवार को खुद को कानून से ऊपर समझने की कोशिश नहीं करनी चाहिए और ये समझना चाहिए कि Priyanka Gandhi Vadra ने चुनावी हलफनामे में गलत जानकारी देकर Wayanad के लोगों के साथ विश्वासघात किया है, इसलिए उन्हें चुनाव लड़ने का कोई अधिकार नहीं है।
GauravBhatia ने सोनिया गांधी, राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे की तस्वीर दिखाई। इसमें खड़गे पीछे की सीट पर बैठे हैं। उन्होंने कहा कि खड़गे पिछड़े वर्ग से आते हैं, केवल किसी पद पर बैठाकर इन लोगों ने रिमोट अपने हाथ में ले रखा है। ये लोग किसी बाहरी को नेता को अपनाना ही नहीं चाहते। उन्होंने तो मौलानाओं की बैठक में Congress को मुस्लिम पार्टी माना है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि Wayanad में आपदा के दौरान इतनी संपत्ति होने के बावजूद भी इस परिवार ने एक भी रुपया दान नहीं दिया। आपको बता दें कि Priyanka Gandhi पहली बार चुनाव लड़ रही हैं। भाजपा ने उनके खिलाफ नव्या हरिदास को उतारा है। लोकसभा चुनाव 2024 में राहुल गांधी ने केरल की Wayanad और यूपी की रायबरेली लोकसभा सीट से जीत हासिल की थी। राहुल गांधी ने गांधी परिवार की पारंपरिक रायबरेली सीट को चुना और Wayanad छोड़ दी। यहाँ 13 नवंबर को वोटिंग होगी और 23 नवंबर को नतीजे आएंगे, रिजल्ट आएंगे।
2023-2024 फाइनेंशियल ईयर में कुल आय छियालीस दशमलव तीन नौ लाख से अधिक रही, जिसमें किराए के तौर पर हुई आय और बैंकों व अन्य निवेशों से ब्याज शामिल है। चल संपत्ति चार करोड़ चौबीस लाख, इसमें तीन बैंक खातों में जमा राशि, म्यूचुअल फंड्स, पीपीएफ में निवेश, उनके पति रॉबर्ट वाड्रा की तरफ से तोहफे में दी गई एक होंडा सीआरवी कार और चौवालीस सौ ग्राम से अधिक सोना, कुल मिलाकर एक दशमलव एक पाँच करोड़ रुपए का शामिल है। अचल संपत्ति सात दशमलव सात चार करोड़, इसमें नई दिल्ली के मेहरौली क्षेत्र में विरासत में मिली आधी हिस्सेदारी वाली दो कृषि भूमि और वहां बने फार्म हाउस की आधी हिस्सेदारी शामिल है। इन सभी की मौजूदा कीमत दो करोड़ दस लाख रुपए से ज्यादा है। हिमाचल प्रदेश के शिमला में प्रियंका की एक रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी है, जिसकी मौजूदा कीमत पाँच दशमलव छह तीन करोड़ से ज्यादा है। प्रियंका पर कर्ज पंद्रह दशमलव सात पाँच लाख। इसके अलावा वो साल दो हजार बारह-तेरह के लिए इनकम टैक्स रिसेसमेंट प्रक्रिया का सामना कर रही हैं, जिसके तहत उन्हें पंद्रह लाख रुपए से अधिक का टैक्स देना है। Priyanka Gandhi के खिलाफ दो एफआईआर।
इसके अलावा प्रियंका के खिलाफ दो एफआईआर और वन विभाग का एक नोटिस भी है। एक एफआईआर 2023 में मध्य प्रदेश में दर्ज की गई। इसमें आईपीसी की धारा 420 धोखाधड़ी और चार सौ उनहत्तर जालसाजी के तहत आरोप लगाए गए। यह एफआईआर एक व्यक्ति की शिकायत पर की गई थी, जिसके मुताबिक प्रियंका ने कुछ भ्रामक ट्वीट पोस्ट किए थे। दूसरी एफआईआर 2020 में उत्तर प्रदेश में दर्ज की गई, जिसमें आईपीसी की धारा 188 लोक सेवक द्वारा विधिपूर्वक आदेश की अवहेलना, दो सौ उनहत्तर जानलेवा बीमारी फैलाने की लापरवाही और 270 जानलेवा बीमारी फैलाने का दुर्भावनापूर्ण काम के तहत आरोप लगाए गए। ये एफआईआर 2020 के हाथरस मामले के खिलाफ उनके विरोध प्रदर्शन के लिए दर्ज की गई थी।
Priyanka Gandhi ने 12 करोड़ रुपए की संपत्ति की घोषित।
दरअसल अपने नामांकन पत्र में प्रियंका ने वित्त वर्ष 2023-24 में छियालीस दशमलव तीन नौ लाख रुपए से अधिक की कुल आय भी घोषित की है, जिसमें किराए की आय और बैंकों और अन्य निवेशकों से ब्याज शामिल है। नामांकन पत्र के साथ दाखिल हलफनामे में अपनी संपत्तियों और देनदारियों का विवरण देते हुए Priyanka Gandhi ने कहा कि उनके पास चार करोड़ चौबीस लाख रुपए से अधिक की चल संपत्ति है, जिसमें तीन बैंक खातों में अलग-अलग राशि की जमा रकम, म्यूचुअल फंड और पीपीएफ में निवेश, उनके पति रॉबर्ट वाड्रा द्वारा उपहार में दी गई होंडा सीआरवी कार और एक करोड़ पंद्रह लाख रुपए मूल्य का चौवालीस सौ ग्राम सकल सोना शामिल है। उनकी अचल संपत्ति की कीमत सात करोड़ चौहत्तर लाख रुपए से अधिक है, जिसमें नई दिल्ली के मेहरौली क्षेत्र में विरासत में मिली कृषि भूमि के दो हिस्से और वहां स्थित एक फार्म हाउस भवन में आधा हिस्सा शामिल है, जिनकी कुल कीमत अब दो करोड़ दस लाख रुपए से अधिक है। इसके अलावा उनके हलफनामे के अनुसार हिमाचल प्रदेश के शिमला में उनके पास एक स्व अर्जित आवासीय संपत्ति है, जिसकी वर्तमान कीमत पांच करोड़ तिरसठ लाख रुपए से अधिक है। प्रियंका ने अपने हलफनामे में अपने पति की चल अचल संपत्तियों का भी ब्यौरा दिया है। हलफनामे के अनुसार रॉबर्ट वाड्रा के पास सैंतीस करोड़ नब्बे लाख रुपए से अधिक की चल संपत्ति और सत्ताईस करोड़ चौसठ लाख रुपए से अधिक की अचल संपत्ति है। प्रियंका के पास ब्रिटेन के एक विश्वविद्यालय से दूरस्थ शिक्षा के माध्यम से बौद्ध अध्ययन में स्नातकोत्तर डिप्लोमा तथा दिल्ली विश्वविद्यालय में मनोविज्ञान में बीए ऑनर्स की डिग्री है। उन पर पंद्रह लाख पिछहत्तर हजार रुपए की देनदारी है। उनके हलफनामे में कहा गया है कि वो कर निर्धारण वर्ष 2012-13 के लिए आयकर पुनर्मूल्यांकन कार्यवाही का भी सामना कर रही है, जिसके अनुसार उन्हें कर के रूप में पंद्रह लाख रुपए से अधिक का भुगतान करना है।
Priyanka Gandhi का भावुक पत्र।
जहां एक तरफ तो Priyanka Gandhi को लेकर BJP Congress पर हमलावर है, तो वहीं दूसरी तरफ Congress महासचिव Priyanka Gandhi Wayanad Lok Sabha उपचुनाव से चुनावी राजनीति में कदम रखने के लिए बिल्कुल तैयार बैठी हैं। Congress ने उन्हें यहां से अपना उम्मीदवार बनाया है। हाल ही में उन्होंने अपना नामांकन भी दाखिल किया। अब चुनाव से पहले उन्होंने Wayanad की जनता के नाम भावुक पत्र लिखा है, जिसमें उन्होंने लोगों के साहस की प्रशंसा करते हुए उनके साथ बिताए हुए पलों का अनुभव साझा किया। अपने पत्र की शुरुआत में Priyanka Gandhi ने राहुल गांधी के साथ चुरामाला और मुंडकई की यात्रा का जिक्र किया, जहां उन्होंने भूस्खलन से हुई भारी तबाही के बाद के हालात देखे थे। Wayanad के लोगों द्वारा दिखाए गए साहस की प्रशंसा करते हुए उन्होंने कहा कि कुछ महीने पहले मैं अपने भाई के साथ चूरामाला और मुंडक्कई गई थी। मैंने भूस्खलन से हुई तबाही और आपको हुए नुकसान की गहराई देखी। उन्होंने कहा कि मैं उन बच्चों से मिली जिन्होंने अपने सभी परिजनों को खो दिया था, माताएं जो अपने बच्चों के लिए शोक मना रही थी और ऐसे परिवार जिनका पूरा जीवन प्रकृति के प्रकोप में बह गया था। फिर भी आप पर आई त्रासदी के अंधेरे के बीच एक समुदाय के रूप में आपकी असीम हिम्मत और धैर्य ने मुझे प्रभावित किया। Wayanad के लोगों की प्रशंसा करते हुए उन्होंने कहा, एक भारी त्रासदी की असहायता में भी आप सहयोग कर रहे थे, एक दूसरे को संतावना दे रहे थे और मानवता के उच्चतम मानकों तक बढ़ रहे थे। आपकी बहादुरी ने मुझे गहराई से छू लिया। उन्होंने बताया कि जब RahulGandhi ने उन्हें लोकसभा में Wayanad का प्रतिनिधित्व करने के लिए कहा तो उन्होंने सेवा करने के अवसर पर गर्व और विनम्रता दोनों व्यक्त की। यानी कुल मिलाकर अब Priyanka Gandhi को लेकर BJP ने जो सवाल दागे हैं, क्या उसका जवाब मिलेगा, ये देखना काफी अहम होगा। स्पेशल स्टोरी में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।